गुड मॉर्निंग दोस्तों, लाए हैं आज नया टॉपिक धन व्यवस्थापन, मनी मैनेजमेंट। अगर कोई क्वेश्चन टॉपिक पसंद आए, धन व्यवस्थापन टॉपिक पसंद आए या तो इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इसे देखना ना भूलें। इम्पोर्टेंट टॉपिक इससे question most most important question पूछा जाता है। ये हमेशा हर एक पेपर में क्वेश्चन पूछते हैं इसे धन व्यवस्थापन से। अब आते हैं टॉपिक और चलते हैं। आज का टॉपिक है धन व्यवस्थापन, मनी मैनेजमेंट। आते हैं अर्थव्यवस्था के अनुसार क्या कहा गया है। किसी व्यक्ति को किसी व्यक्ति को अपने प्रत्यय किसी व्यक्ति को अपने प्रत्यय सेवा या संपत्ति के उपयोग के बदले में किसी निश्चित अवधि के अंदर जो द्रव्य प्राप्त होता है उसे अर्थशास्त्र में आय कहते हैं। अर्थशास्त्र में आय किसको कहते हैं? जब व्यक्ति प्रयत्न करता है या सेवा करता है संपत्ति के उपयोग में बदले, अगर जो भी सेवा कर रहा है उसके बदले में जो उसे कोई भी कार्य करता है व्यक्ति, तो वो क्या करता है, प्रयत्न करता है, सेवा करता है, उस कार्य को लगन से कर, करता है, मेहनत करता है, उसके बदले में जो उसकी अवधि होती, जो मतलब जो समय के अंदर जो उसको पैसा प्राप्त होता है या मनी मिलता है, वही क्या अर्थशास्त्र में उसे आय कहा गया है। आय ही आय क्या है? प्रयत्न है। प्रयत्न क्या है? शारीरिक हो सकता है, मानसिक हो सकता है, दोनों तरफ से हम प्रयत्न करेंगे तो आय होता है, आय की प्राप्ति होती है। आय किस लिए प्राप्त करते हैं? आवश्यकता की पूर्ति के लिए। जब मुझे आवश्यकता की पूर्ति हो जाती है तो संतुष्टि की प्राप्ति के लिए, आवश्यकता की पूर्ति के बाद मुझे क्या होती है? संतुष्टि की प्राप्ति मिलती है। आय क्या होता है? आय किस लिए आय मतलब हम लोग मेहनत करते हैं, क्या प्रयत्न करते हैं तो मुझे आय की ज़रूरत होती है। जैसे पैसा है, पैसा के लिए हम प्रयत्न कर रहे हैं। प्रयत्न दो तरीके से होता है, शारीरिक, मानसिक। तो दोनों तरीके से करेंगे तो क्या मिलेगा? आय मिलेगा। आय क्या करता है? आवश्यकता की पूर्ति करता है। आवश्यकता की जो हमारी पूर्ति हो जाती है तो मुझे क्या प्राप्त होता है? संतुष्टि प्राप्त होता है। आय उपार्जन के प्रकार, आय उपार्जन के कितने प्रकार हैं? दो हैं, उपार्जित आय और अनुपार्जित आय। उपार्जित आय क्या होता है? इसमें क्या होता है? उपार्जित जिसे हम कर सकते हैं, या जिससे कोई पढ़ाई लिखाई करके डॉक्टर बन गया, कोई पढ़ लिख के शिक्षक बन गया, इंजीनियर बन गया, ठीक है, कोई मेहनत से अपनी मजदूरी कर रहा है, तो ये क्या है? जिसे हम करके पा रहे हैं, जिसे हम मेहनत करके पा रहे हैं वो हमारा उपार्जित है। और जिसे अनु अनुपार्जित क्या होता है? जैसे हमारे जो पहले जनरेशन की पीढ़ियों के द्वारा मिलती है, जैसे लॉटरी मिल गई, पैतृक संपत्ति मिल गई, गिफ्ट मिल गई, तो हमारा अनुपार्जित, इसे हमने पाया नहीं है, ये हमारे जनरेशन का दिया गया संपत्ति या धन है, वो अनुपार्जित है। और जो उपार्जित जो होता है, ये हम क्या कर सकते हैं, अपने मेहनत से, अपने लगन से जो भी अपने लक्ष्य की जो प्राप्ति करते हैं, जैसे किसी का लक्ष्य होता है डॉक्टर बनना, शिक्षक बनना, इंजीनियर बनना, तो ये क्या होता है, ये अपने किया गया जो मेहनत है उससे जो प्राप्त करते हैं उपार्जित है। और जो जनरेशन में चल रहा है पीढ़ी दर पीढ़ी, पैतृक संपत्ति हो गया, गिफ्ट हो गया, लॉटरी आदि, हमारे अनुपार्जित के अंतर्गत आते हैं। अब आते हैं आय के प्रकार। आय के प्रकार कौन है? मौद्रिक आय है, वास्तविक आय है और मानसिक आय है। तो पढ़ेंगे कौन सा? मौद्रिक आय। चलते हैं मौद्रिक आय के अंतर्गत क्या है? निश्चित समय, दैनिक, मासिक, वार्षिक। मौद्रिक आय में क्या होता है? एक निश्चित समय होता है। समय कैसा होता है? दैनिक भी हो सकता है, मानसिक, मासिक भी हो सकता है, वार्षिक भी हो सकता है। जैसे मजदूरी है, वेतन है, भत्ता है, ब्याज है, रॉयल्टी है और रॉयल्टी है और क्या है आदि। इसके अंतर्गत क्या होता है? जैसे कोई दैनिक है, दैनिक किसी को मजदूरी करने में डेली पैसा मिलता है, और किसी का मासिक कार्य है उसे मंथली मिलता है, मासिक कार्य उसे महीने मिलता है। वार्षिक मतलब कोई कार्य करने पे ऐसा है कि जैसे किसी का ब्याज हो गया तो या तो किसी का ब्याज, ये सब तो क्या है मौद्रिक आय के अंतर्गत आते हैं। लेकिन किसी का कार्य ऐसा हो जिसे वार्षिक पैसा मिलता हो तो उससे क्या कहेंगे, उसी वो मौद्रिक आय के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, मजदूरी भी आता है मौद्रिक आय, वेतन, भत्ता, ब्याज, रॉयल्टी आदि, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं? मौद्रिक आय। मौद्रिक आय में क्या होता है? दैनिक भी, डेली भी मतलब मिल सकता है, मंथली भी मिल सकता है और वार्षिक भी मिल सकता है। तो वास्तविक आय क्या है? वास्तविक आय भी दो प्रकार से होते हैं। कौन कौन से होते हैं? प्रत्यक्ष आय और प्रत्यक्ष आय। तो प्रत्यक्ष आय क्या होता है? बिना धन का प्रयोग, जैसे हम किसी की सेवा करके या बागवानी लगाकर, सिलाई करके जिससे हम संतुष्टि पाते हैं, ये क्या होता है? प्रत्यक्ष आय होता है। ये क्या होता है? इसमें पैसा नहीं लगता है, धन नहीं लगता है, क्या होता है, लेकिन ये प्रत्यक्ष होता है। अप्रत्यक्ष के अंतर्गत क्या होता है? इसमें जैसे नौकरी हो गई, डॉक्टर हो गए, सेवा करके इससे जो पैसे, पैसा जो मिलता है अप्रत्यक्ष तरीके से आते ही इसे देखते हैं अप्रत्यक्ष में क्या क्या आता है। पारिवारिक सदस्यों की सेवाएं, जैसे हम परिवार की जब सेवाएं करते हैं तो ये क्या प्रत्यक्ष आय के अंतर्गत आता है। बागवानी लगाएंगे उससे जो मुझे संतुष्टि प्राप्त होती है वो क्या है, अप्रत्यक्ष के अंतर्गत सिलाई करते हैं उससे क्या तो जो सेवाएं करेंगे वो क्या है प्रत्यक्ष के अंतर्गत। पुलिस है, फायर है, ब्रिगेड है, पार्क है, ये सब क्या होता है, ये जनता की सेवाओं के लिए होता है ना, पार्क जनता की सेवा के। और किसी के कार्य को करके जब मुझे किसी की सेवा करके, कार्य के थ्रू किसी का सेवा करके जो संतोष होता है, जो संतुष्टि मिलती है, वो हमारा प्रत्यक्ष आय के अंतर्गत आते हैं। अप्रत्यक्ष क्या है? धन का प्रयोग के बाद, अगर धन का प्रयोग के बाद जो हमें मिल रहा है, जैसे हम पैसा लगा रहे हैं जो सेवा करने के बाद जो पैसा मिल रहा है, नौकर है, ये क्या है, मेहनत कर रहे हैं, तब उनको जैसे नौकर सेवा, जब नौकर सेवा करेंगे तो क्या होता है, मेहनत करेंगे, अपना मानसिक और शारीरिक व्यय करेंगे तो क्या होता है उसमें उसको फिर जो पैसा मिलता है वो अप्रत्यक्ष के अंदर। डॉक्टर हैं, चिकित्सक हैं, सिगरेट है, पान का प्रयोग है, तो ये सब किसके अंतर्गत आता है, अप्रत्यक्ष आय के अंतर्गत आते हैं। मासिक आय के अंतर्गत क्या आता है, वास्तविक आय के बदले प्राप्त संतुष्टि। जैसे हमने कोई भी काम किया है, उससे जो हमें पैसा मिल रहा है, तो अगर जो पैसा मुझे मिल रहा है तो उससे जो मुझे संतुष्टि मिल रही है मानसिक तौर से, जो वो सं क्या होता है, मासिक आय के अंतर्गत आता है। किसी कार्य को हम करके या, मतलब या तो मजदूरी ही ले लीजिए, उससे काम कर रहा है कोई व्यक्ति, करके आया, ठीक है, उससे जो पैसा मिला है तो दिमाग रिलैक्स होगा, मानसिक रूप से वो रिलैक्स होगा, उसकी आवश्यकता की पूर्ति होगा। जब उसकी आवश्यकता की पूर्ति हो तो उससे संतुष्टि प्राप्त हो तो वो हमारे मासिक आय के अंतर्गत आएंगे। आय के स्रोत, आय के स्रोत क्या है, सोर्स ऑफ इनकम। वेतन है, मजदूरी है, भत्ता है, ब्याज है, ये सभी हैं। तो आते हैं वेतन पे देखते हैं। मासिक कार्य के लिए, मासिक कार्य के लिए जो हम मासिक कार्य करते हैं और प्रतिमाह जो मुझे मिलता है वो वेतन होता है। मजदूरी क्या होता है, जो व्यक्ति शारीरिक कार्य करता है, शारीरिक कार्य करता है। मजदूरी दो प्रकार के होते हैं। मजदूरी करने वाला व्यक्ति शारीरिक कार्य करता है, मानसिक कार्य नहीं करता है। इसके पहले हम बताएं जो मासिक आय के अंतर्गत मजदूरी नहीं आएगा। इससे कोई भी हम कार्य कर रहे हैं या तो वो हमारी वास्तविकता पे है। कोई भी कार्य करके हम उससे जो क्या संतुष्टि प्राप्त कर रहे हैं वो हमारा क्या है, मानसिक आय करके। जैसे टीचर अध्यापक है तो क्या करेगा, वो पढ़ा रहा है, यहाँ पे वास्तविक आय मासिक आय के अंतर्गत है ना, बताया ना वास्तविक। जैसे वो कोई टीचर पढ़ा रहा है अध्यापक, तो उसे पढ़ाने के बाद जो संतुष्टि मिल रही है, उसके जो पढ़ाने के बाद जो उसे संतुष्टि मिल रही है तो क्या है, मासिक आय के अंतर्गत है। और यहाँ पे आते हैं मजदूरी। यहाँ था का शारीरिक कार्य था, तो मजदूरी दो प्रकार से होते हैं, कौन सा कार्य, कार्य के अनुसार और समय अनुसार। तो कार्य में भी दो होते हैं, कार्य के अनुसार क्या होता है, जैसे ठेका लेना, ये भी शारीरिक कार्य है। और कार्य के अनुसार ही मतलब कार्य किया जाता है, जो भी ठेके लेने वाला व्यक्ति है वो कार्य करवाता है, तो ये कार्य के अनुसार हो गया। समय अनुसार होता है, जैसे कि उसके समय बांट दिया गया मजदूरों के, चार घंटा करना, पाँच घंटा, छः घंटा जैसा करना, ये समय के अनुसार हो गया। अब आते हैं बोनस क्या होता है। बोनस वेतन के अतिरिक्त धनराशि, उदाहरण जैसे कि किसी का वेतन अगर दस हज़ार है, उसके बाद उसे प्लस में अगर पंद्रह सौ जोड़ दिया गया है, दस हज़ार उसका वेतन है, जब उसको पंद्रह सौ रुपया और एडवांस में जो मिल रहा है तो उसको क्या उसका बोनस हो जाएगा कार्य के अनुसार। ब्याज, ब्याज क्या आते हैं, पूंजीपतियों द्वारा जब अपनी पूंजी पूंजीपतियों द्वारा जब अपनी पूंजी आर्थिक कार्यों में लगाई जाती है तो उससे मिलने वाला आय क्या होता है? ब्याज कहलाता है। जैसे कि कंपनियाँ होती हैं या तो कंपनियों में होती हैं, सब लोग क्या करते हैं, पैसा लगाते हैं, पूंजीपति लोग पैसा लगाते हैं, तो उसमें क्या होता है, लाभ भी होता है और हानि भी होता है। तो उसमें क्या होता है कि जब उन्हें फ़ायदा, प्रॉफिट की बात होती है तो उसमें जो उनको प्रॉफिट मिलती है वो ब्याज के अंतर्गत आता है। जैसे अपना धन लगा दिए हैं और उनसे जो भी उससे प्रॉफिट हो रहा है, मिलने वाले आय क्या होता है, ब्याज कहलाते हैं। लगान, भूमि स्वामी द्वारा क्या होता है, जब अपनी भूमि आर्थिक कार्य हेतु दी जाती है और उसके सेवाओं के बदले में आय प्राप्त, उसे लगान कहते हैं। जैसे कोई जो भी जिस जमींदार हो या ज़मीन जिसके पास ज़्यादा वो देता है मजदूरों को या बंधुआ लोग को कार्य करने के लिए, उसमें तो कार्य वो करके जो सेवा उसको मिल, सेवा के दौरान जो उसे प्राप्त होता आय, मतलब जब कोई व्यक्ति कार्य कर रहा है क्या लेकर, किसी की ज़मीन लेकर वो कार्य कर रहा है, उसके बदले में जो उसे लगान और आय दे रहा है, वो तो ज़मीन का जो पैसा दे रहा है कि हमने आपका ज़मीन लिया है, उस पर हम कार्य अपनी खेती कर रहे हैं, खेती में जो उपज हो रहा है उसको उसका पैसा वो दे रहा है, तो क्या हो रहा है, लगान के अंतर्गत आता है। लाभ, साहसी व्यक्ति को जोखिम उठाने के फलस्वरूप जो आय प्राप्त होती है उसे लाभ कहते हैं। क्या होता है कि जैसे हमने कहीं पे भी पैसा लगा दिया, उसको किसी भी व्यवसाय में हमने पैसा लगा दिया है, तो ये हमने एक जोखिम उठाया कि पता नहीं लाभ होगा कि हानि होगा। जो पैसा हमने लगाया है जोखिम उठाकर, अगर उससे जब मुझे आय प्राप्त होता है तो क्या होता है, लाभ होता है। उत्पादक कंपनियों से प्राप्त आय को लाभ कहते हैं। जब देखिए इसमें भी कंपनियां कहा गया है कि जब जो कंपनियां में जो पैसा लगाया गया है, जो लगाया हुआ धन से ज़्यादा अगर मुझे मिल रहा है तो हमारा क्या है, लाभ है। पेंशन और ग्रेच्युटी, इसके अंतर्गत क्या आता है, सेवानिवृत्ति के पश्चात आय को पेंशन कहते हैं। जैसे कि कोई व्यक्ति है, जैसे मान लीजिए कि हाँ टीचर वो रिटायरमेंट हो गया है, उसको पेंशन मिलता है। कर्मचारी के मृत्यु के पश्चात उसकी पत्नी की जीवन निर्वाह हेतु जो पेंशन प्राप्त होती है उसे उत्तरजीवी पेंशन कहते हैं। कोई भी टीचर है, अगर वो उसका समय मतलब उसका ईयर पूरा हो गया है तो उसको रिटायरमेंट दे दी जाती है, तो रिटायरमेंट के बाद जो पेंशन मिलता है वही क्या होता है, पेंशन और ग्रेच्युटी।
जो पेंशन प्राप्त होती है उसकी पत्नी को जो जीवन निर्वाह के लिए, जैसे कि इसमें क्या कहा गया, कर्मचारी की मृत्यु के पश्चात उसकी पत्नी को जो जीवन निर्वाह हेतु पेंशन प्राप्त होता है उसे उत्तरजीवी पेंशन कहा जाता है। देखिए, एक तो सेवानिवृत्ति व जैसे सेवा करने का जो समय होता है उसके बाद जो पेंशन मिल, आय मिलता है वो पेंशन कहलाता है। दूसरी तरह से कहा गया कि जो कर्मचारी की अगर मृत्यु हो गई उसके दौरान जो कार्य करने वाला उसकी मृत्यु हो गई तो उसकी पत्नी को जो पेंशन दिया जाता है जीवन निर्वाह करने के लिए उसे उत्तरजीवी पेंशन कहा जाता है। सेवा कहा गया है कि जिस सेवानिवृत्ति के पश्चात कर्मचारी को एक मुश्त धनराशि दी जाती है। जब सेवानिवृत्ति के पास जो जैसे क्या होता है, सेवा करने का जो समय होता है ख़त्म हो जाता है तो उनको रिटायरमेंट कर दिया जाता है। उसको जो धनराशि दी जाती है उसे ग्रेच्युटी या अनुग्रह राशि कहा जाता है। भत्ता क्या है? वेतन के अतिरिक्त कर्मचारियों को भत्ते भी दी जाती हैं, जैसे यात्रा भत्ता, प्रशिक्षण भत्ता आदि। भत्ता क्या है? कर्मचारी जो को क्या होते हैं, वेतन के अतिरिक्त, जैसे जो वेतन दिया जा रहा है उसके अतिरिक्त बाद कर्मचारी को क्या तो भत्ते भी दिए जाते हैं, जैसे यात्रा के लिए भत्ता अलग से एडवांस पैसा और प्रशिक्षण के लिए भत्ता अलग से, तो ये सब क्या होता है, ये भत्ते के अंतर्गत। छात्रवृत्ति क्या है, आगे टॉपिक पे चलते छात्रवृत्ति। अनेक संस्थाएँ, शिक्षा संस्थान एवं सरकार द्वारा छात्रवृत्ति दी जाती है। छात्रवृत्ति क्या होता है, जैसे स्कूलें हैं, स्कूल में छात्रवृत्ति फॉर्म भरा जाता है तो सरकार के द्वारा जो पैसा मिलता है वो छात्रवृत्ति होता है। शिक्षा एवं प्रशिक्षण के प्रोत्साहन के लिए छात्रवृत्ति दी जाती है। जैसे इसमें शिक्षा और प्रशिक्षण के लिए प्रोत्साहन के लिए छात्रवृत्ति दी जाती है। यह योग्य गरीबी छात्रों के लिए ज़्यादातर प्रदान की जाती है। जैसे जो गरीब व्यक्ति है, इससे उनको क्या होता है, प्रोत्साहन मिलती है, उनका सहयोग होता है। जो छात्रवृत्ति मिलती है उनको प्रोत्साहन मिलता है, सहयोग मिलता है, तो उससे क्या होता है, अपनी शिक्षा को आगे जारी रखते हैं, आगे की पढ़ाई कर लेते हैं। उपहार, उपहार क्या होता है, एक निश्चित आय नहीं होती है। उपहार में कोई निश्चित आय नहीं होती है। यह वस्तु, गिफ्ट, मुद्रा के रूप में भी मिलती है। जैसे कि वस्तु के भी रूप में गिफ्ट उपहार मिल सकता है और मुद्रा के रूप में भी उपहार मिल सकता है। रॉयल्टी, रॉयल्टी क्या होता है, नेक्स्ट पॉइंट है रॉयल्टी। ये क्या है, लेखक को अपनी पुस्तक लिखने के बदले में, लेखक को अपनी पुस्तक लिखने के बदले में जो भी पारिश्रमिक मिलता है उसे रॉयल्टी कहते हैं। जैसे कि इसमें जो बुक लिखने वाले जो लेखक होते हैं, जो बुक लिखते हैं, वो जो मेहनत करते हैं, उनकी मेहनत के ऊपर जो पैसा मिलता है उसे रॉयल्टी कहते हैं। यह पुस्तक बिक्री के अनुसार अनुपात में मिलता है। इस राशि इसकी राशि निश्चित होती है। जैसे कि अगर अच्छी बुक है, अच्छी बुक है, पब्लिक हो रही है तो मतलब उनका डिमांड बुक का ज़्यादा है तो क्या होता है, बिक्री ज़्यादा होती है। तो उसके हिसाब से क्या होता है, उनकी धनराशि निश्चित होती है कि इतना बुक बिक्री हो रहा है तो इतना मेरा धनराशि निश्चित रहेगा। इसमें जो परिश्रम कर रहे हैं, जो उनको धन मिल रहा है या आय मिल रहा है, वही उनका रॉयल्टी है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा।